कभी सौ रुपये की सैलरी पर ऑफिस बॉय की नौकरी करते थे और आज धान की पराली से बनाते हैं प्लाईवुड। एक करोड़ से ज़्यादा का है टर्नओवर। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं श्वेता सिंह और आप देख रहे हैं Sweta Tech Tips. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बीएल बेंगानी के सफलता की कहानी, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत ऑफिस बॉय की नौकरी से की और आज एक बहुत बड़ी कंपनी के मालिक हैं और उनके कंपनी का टर्नओवर भी एक करोड़ से ज़्यादा है। राजस्थान के रहने वाले बीएल बेंगानी का बचपन तंगहाली में गुजरा। घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी। पिता कोलकाता के एक जूट मिल में काम करते थे, वे भी उनके साथ वहीं रहते थे। जैसे तैसे परिवार का खर्च निकलता था। 10वीं के बाद बीएल बेंगानी भी एक कंपनी में काम करने लगे। उन्हें ऑफिस बॉय की नौकरी मिल गई। 100 रुपये महीने के मिलते थे। आज बीएल बेंगानी करोड़ों की कंपनी के मालिक हैं। वे पराली और एग्रीकल्चर वेस्ट से प्लाईवुड बनाकर देश भर में सप्लाई कर रहे हैं। बेंगानी कहते हैं कि हमारा परिवार 80 के दशक में राजस्थान से कोलकाता आ गया। पिता फैक्ट्री में काम करते थे, लेकिन पगार बहुत कम थी। इसलिए मैंने 10वीं के बाद शाम के कॉलेज में दाखिला लिया ताकि पढ़ाई के साथ नौकरी भी कर सकूं। मैं शाम में कॉलेज जाता था और दिन में ऑफिस बॉय की नौकरी करता था। मन में कुछ करने की ललक थी, पर आर्थिक रूप से संपन्न नहीं था, इसलिए काफ़ी दिक्कतों के बाद भी दोनों काम साथ में करता रहा। इसी तरह पहले 12वीं और फिर कॉमर्स से ग्रेजुएशन की पढ़ाई पूरी की। वे बताते हैं कि यहाँ से थोड़ी राह आसान हुई। कुछ जगह नौकरी के लिए अप्लाई किया, फिर चेन्नई में एक कंपनी में काम मिल गया। अकाउंटेंट के रूप में मुझे नौकरी मिल गई। सैलरी बहुत अच्छी नहीं थी, लेकिन इतनी आमदनी हो जाती थी कि काम चल जाता था। कुछ साल यहाँ काम करने के बाद बेंगानी की नौकरी एक प्लाईवुड कंपनी में लग गई। यहाँ उन्हें मार्केटिंग का काम मिला। बेंगानी के लिए यह काम टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। उन्हें काम के दौरान कई शहरों में घूमने के साथ अलग-अलग प्लाईवुड के बारे में भी जानकारी मिली। उन्हें धीरे-धीरे प्लाईवुड का काम और मार्केट समझ में आने लगा। बेंगानी कहते हैं कि मैं खुद का काम तो बहुत पहले से शुरू करना चाहता था, लेकिन पैसों की तंगी की वजह से कोई डिसीजन नहीं ले पा रहा था। जब मुझे लगा कि अब कुछ सेविंग्स हो गई है और मार्केट की समझ भी अच्छी हो गई है, तो कुछ नया करने का प्लान किया। साल 2000 में बेंगानी ने खुद की प्लाईवुड की एक कंपनी शुरू की। वे म्यांमार जैसे देशों से हाई क्वालिटी की प्लाईवुड मंगाकर इंडिया में उसकी मार्केटिंग करते थे। कुछ दिनों बाद उन्हें रियलाइज हुआ कि दूसरे देशों से खरीद कर बेचने से बेहतर है कि इसे खुद ही तैयार करना, इससे क्वालिटी भी सही रहेगी और लागत भी कम आएगी। इसके बाद उन्होंने चेन्नई में खुद की एक फैक्ट्री शुरू कर दी। वे प्लाईवुड तैयार करने लगे। जल्द ही उन्हें इसका फ़ायदा भी हुआ। एक के बाद एक बड़े डीलर से उनका टाई अप होते गया। वे चेन्नई के बाहर भी खुद के प्रोडक्ट की मार्केटिंग करने लगे। उनकी कंपनी का सालाना टर्नओवर करोड़ उनकी कंपनी का सालाना टर्नओवर करोड़ रुपए पार कर गया। हालांकि 2015 में बेंगानी ने ये कंपनी बेच दी और नए सिरे से इको फ्रेंडली मॉडल पर काम करना शुरू किया। बीएल बेंगानी कहते हैं कि अब मेरा बेटा और बेटी भी बड़े हो गए हैं और साथ मिलकर काम कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने तय किया कि वे लोग कुछ ऐसा काम करें जिससे कि कमाई के साथ सोशल चेंज भी हो, पर्यावरण का भी फायदा हो, क्योंकि प्लाईवुड तैयार करने में पेड़ों की कटाई भी होती है। इसलिए 2017 में उन्होंने धान की पराली और एग्रो वेस्ट से प्लाईवुड बनाने का एक नया स्टार्टअप शुरू किया। वे कहते हैं कि करीब दो साल के रिसर्च और कई देशों के दौरे के बाद हमने ये आइडिया इम्प्लीमेंट किया था। चूँकि हमारे पास बजट की दिक्कत नहीं थी, इसलिए हमने इसकी प्रोसेसिंग यूनिट लगाई, जहां हम पराली और एग्रो वेस्ट से प्लाईवुड तैयार करते हैं। यह पूरी तरह इको फ्रेंडली है, इसे आसानी से रिसाइकल किया जा सकता है। साथ ही इससे कॉमन लकड़ी के प्लाईवुड की तरह ही घर और ऑफिस यूज के हर प्रोडक्ट और फर्नीचर तैयार किए जा सकते हैं। हमने लैब से इसे सर्टिफाइड भी करा लिया है। वे कहते हैं कि फ़िलहाल हम लोग राइस मिल से धान की पराली ले रहे हैं, लेकिन आगे हमारा प्लान है कि हम सीधे किसानों तक पहुँचें। इससे हम उनकी मदद कर पाएंगे और उन्हें पराली की समस्या से निपटारा भी मिल जाएगा। पराली को फैक्ट्री में लाने के बाद कई लेवल के प्रोसेसिंग से गुजरना पड़ता है। इसके लिए उन्होंने अपनी फैक्ट्री में मशीनें लगा रखी है। सबसे पहले पराली को प्रोसेस करके फाइबर तैयार किया जाता है। इस फाइबर को फिर प्रोसेस करके मशीन की मदद से प्लाईवुड तैयार होता है। उन्होंने कई डीलर्स से और कंपनियों से टाई अप किया है जो इनसे प्लाईवुड खरीद कर दूसरे राज्यों में सप्लाई करते हैं। भारत में करीब हर जगह उनके प्रोडक्ट की सप्लाई हो रही है। उनकी इस कंपनी का भी टर्नओवर एक करोड़ से ज़्यादा का है। उन्होंने 40 लोगों को रोजगार भी दिया है, साथ ही 100 से ज़्यादा लोग इनडायरेक्ट रूप से जुड़कर अपनी जीविका चला रहे हैं। भारत में साउथ के साथ साथ छत्तीसगढ़, बिहार, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश सहित कई राज्यों में धान की बड़े लेवल पर खेती होती है। धान की फसल कटने के बाद किसानों के पास सबसे बड़ी समस्या पराली को लेकर होती है। अगर वो इसे जलाते हैं तो दिक्कत, स्टोर करके रखते हैं तो दिक्कत। हालांकि अब इस समस्या से निजात पाने के लिए देश में कुछ इस तरह के स्टार्टअप लॉन्च हुए हैं जो इसकी मदद से इको फ्रेंडली प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं। कुछ कंपनियां किसानों से सीधे पराली खरीद लेती है। अगर आप पराली से प्रोडक्ट तैयार करना चाहते हैं तो दो से तीन लाख रुपए की लागत में कर सकते हैं। आप छोटी मशीनें खरीद कर पराली के फाइबर से प्लेट, ग्लास और बर्तन तैयार कर सकते हैं। इसकी ट्रेनिंग के लिए नज़दीकी कृषि विज्ञान केंद्र से जानकारी ली जा सकती है। आईआईटी और आईआईएम जैसे संस्थान भी वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर कई तरह के कोर्स कराते हैं।
इसके साथ ही कई किसान मशरूम उगाने के लिए और वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए भी बड़े लेवल पर धान की पराली का इस्तेमाल करते हैं। इससे उनकी लागत बहुत हद तक बच जाती है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो एक लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं इसी तरह के Business Ideas और मोटिवेशनल वीडियोस लेकर आती रहती हूँ। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। Thanks for watching this video. Bye.